आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel future online classes में। और आप सभी लोगों के लिए खुशखबरी बता दूं कि आप सभी लोगों का स्पॉट एडमिशन की तिथि जो है आ चुका है, क्योंकि काफ़ी बच्चों की जो है मांग थी कि स्पॉट एडमिशन होनी चाहिए। और आप सभी लोगों को मालूम है कि सीट खाली रह जाने के बाद स्पॉट एडमिशन होते हैं, लेकिन अभी जो है आपके सीट जो है कंफर्म नहीं बताया गया है कि कितने सीट जो है आपके सरकारी कॉलेज में है, कितने सीट आपके प्राइवेट कॉलेज में है। काफ़ी दिनों से जो है थोड़ा मैं बिजी हूँ, जिसकी वजह से आपको प्रॉपर वीडियो नहीं मिल पा रही है, लेकिन मेरे तरफ से पूरा प्रयास किया जा रहा है कि आपको सही वे में सही तरीके से आपको वीडियो प्रदान किया जाए। ऐसे यह नोटिस जो है सुबह ही आ गई थी, लेकिन मैं थोड़ा बिजी था, जिसकी वजह से मैं अभी आपको यह नोटिस बताने वाला हूँ, क्योंकि काफ़ी बच्चे इंतज़ार करते हैं। तो जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं कि विज्ञापन संख्या आपका दो सौ छियालीस है दो हज़ार बाईस का, और इसमें लिखा गया है कि राज्य के डीएलएड कोर्स संचा, संचालित सभी सरकारी और गैर सरकारी प्रशिक्षण संस्थानों के प्राचार्य एवं डीएलएड प्रशिक्षण सत्र 2022 से 24 में नामांकन इच्छुक विद्यार्थियों के लिए स्पॉट नामांकन के लिए आवश्यक सूचना। कहने का मतलब है कि आप देख सकते हैं कि आपको मालूम है कि जो आपका थर्ड लिस्ट था वो आपका सत्रह तक था लास्ट डेट, जिन बच्चों का एडमिशन जो है हो चुका है, लास्ट डेट आपका था। बाकी हम बात कर ले आगे, यहाँ पर देख सकते हैं कि उपयुक्त रिक्त रह गए सीटों पर नामांकन दिनांक जो है तेईस तारीख से लेकर आपके तीस तक जो है स्पॉट नामांकन की प्रक्रिया शुरू की जाएगी, जिसके माध्यम से अभ्यर्थी संबंधित प्रशिक्षण महाविद्यालय में रिक्त सीटों का नामांकन ले पाएंगे। कहने का मतलब है कि तेईस तारीख से लेकर आपके तीस तारीख तक जो है स्पॉट एडमिशन का चलेगा एडमिशन, और आपके जो है बाईस तारीख को, बाईस दिसंबर को जो है मतलब यानी कि आपको परसों जो है आपका लिस्ट आ जाएगा, जिसमें आपको सारी कॉलेज पता चल जाएगा कि कौन से कॉलेज में जो है सीट खाली है या नहीं है। अब जो है हम आगे महत्वपूर्ण चीज़ों के ऊपर बात कर ले जो ज़रूरी है। आप यहाँ देख सकते हैं कि स्पॉट नामांकन हेतु निम्न श्रेणियों में अभ्यर्थियों पात्र होंगे। कौन कौन से लोग जो है स्पॉट एडमिशन जो है कर सकते हैं उसके ऊपर हम बात कर ले। तो यहाँ पर ख नंबर देखिए, ख नंबर, क, ख और ग तीनों को देखिएगा। देखिए, वैसे अभ्यर्थी जिनका C A F form, common application form एवं शुल्क ऑनलाइन जमा किया गया है किंतु उनका चयन किसी भी सूची में नहीं हुआ है, अथवा वैसे अभ्यर्थियों जिनका प्रथम सूची, द्वितीय सूची और तृतीय सूची में चयन में आवंटित संस्थान में चयन होने के पश्चात भी नामांकन नहीं लिया है। जानकारी देखिए, जा, जारी की गई प्रथम, द्वितीय और तृतीय सूची में आलोक में आवंटित महाविद्यालयों में नामांकित अभ्यर्थियों को किसी भी परिस्थिति में स्पॉट एडमिशन के लिए अवसर प्रदान नहीं किए जाएंगे। कहने का मतलब है कि जिन बच्चों का एडमिशन हो चुका है, समझिएगा, उनको नहीं मिलेगा। जिन बच्चों का लिस्ट में नाम आया था, फर्स्ट लिस्ट में, सेकंड लिस्ट में और थर्ड लिस्ट में, लेकिन वो किसी कारणवश एडमिशन नहीं ले पाए, इनको मौका दिया जाएगा। जिनका एडमिशन हो चुका है उनको मौका नहीं दिया जाएगा। साथ ही साथ जिनका जो है सीए फॉर्म जो है भरा हुआ है और पैसा जो है पेड है, उनको जो है मौका दिया जाएगा। समझ गए? शुल्क ऑनलाइन जमा किया गया है किंतु उनका चयन किसी भी सूची में नहीं हुआ है तो उनको जो है मौका दिया जाएगा। समझ गए? अभी रही एडिट का बारी, तो एडिट का ऑप्शन नहीं दिया जाएगा क्योंकि इसमें कहीं जिक्र नहीं किया गया है। ऐसे हम आगे देखते हैं तो यहाँ देख लीजिए, ये बातें आपको समझ में आ गया किनको किनको मौका मिलने वाला है। जिनका जो है फर्स्ट लिस्ट, द्वितीय लिस्ट और तृतीय लिस्ट में नाम जो है नहीं आया है उनको नहीं मिलेगा, सॉरी उनको मिलेगा। और साथ ही साथ किसी भी चयन में मतलब किसी भी सूची में उनका चयन नहीं हुआ है तो उनको जो है नाम लिख मतलब स्पॉट में भाग लेने का मौका मिलेगा। जिनका नाम लिखा चुका है उनको नहीं मिलेगा और जिनका सी ए फॉर्म पेमेंट जमा है उनको मिलेगा। अगला यहाँ पर है कि विभिन्न संस्थानों में रिक्त सीटों की विवरण जो है आपको ये साइट पर जो है कितने 22 तारीख को यानी कि परसों आपको जो है अपलोड कर दिया जाएगा, जिसमें आपको सरकारी कॉलेज और गैर सरकारी कॉलेज की जो है सारी डिटेल आपको जो है मालूम चल जाएगा कि सरकारी में कितने सीट है और प्राइवेट में कितने सीट है। समझ गए? अब यहाँ पर आगे जो है कुछ और इंपॉर्टेंट बातें हैं जिसको हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर है श्रेणी के ऐसे अभ्यर्थियों नामांकन इच्छुक हैं, स्पॉट नामांकन के अंतर्गत निम्न प्रकार की अनुसरण कर अपना नामांकन करा सकते हैं। पहला, इच्छुक अभ्यर्थी जिन संस्था में नामांकन लेना चाहते हैं उनसे संबंध सर्वप्रथम समिति के पोर्टल पर जाकर उपयुक्त संस्था के रिक्त सीटों की संख्या देख ले। कहने का मतलब है कि आपको 22 तारीख को सीट आएंगे जिनसे पता चल जाएगा कि कौन सा कॉलेज में कितना सीट खाली है। अगर आप लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। दूसरा, उनके पश्चात समिति पोर्टल पर जाकर वो अपना बारकोड नंबर डालकर स्पॉट नामांकन हेतु सी ए फॉर्म डाउनलोड कर ले। स्पॉट नामांकन की प्रक्रिया हेतु अभ्यर्थियों को जिनका नामांकन किसी भी संस्थान में नहीं हुआ है के लिए समिति पोर्टल स्पॉट इंटीमेशन लेटर, जिनका नाम नहीं आया है किसी भी लिस्ट में तो उनको स्पॉट इंटीमेशन लेटर भी अपलोड रहेगा। इच्छुक अभ्यर्थियों सी ए फॉर्म के साथ स्पॉट इंटीमेशन लेटर भी डाउनलोड कर सकेंगे। समझ गए? तत्पश्चात अभ्यर्थी जिस संस्थान के नामांकन हो चुके हैं, नामांकन को इच्छुक है, वहां संगत अभिलेखों के साथ संदेह उपयुक्त जो है दिनांक 24 से लेकर आपके 30 तक जो है अवधि में आपका नामांकन करवा ले। जिनको भी स्पॉट एडमिशन में भाग लेना है वो जाकर जो है आप 24 से लेकर आप 30 तक जो है एडमिशन करवा सकते हैं। अगला यहाँ पर है कि महाविद्यालय द्वारा सुनिश्चित किया जाएगा कि वहाँ पहुँचने वाले पात्र अभ्यर्थियों का नामांकन first come first service base पर लेना सुनिश्चित करेंगे। साथ ही साथ जैसे जैसे नामांकन होता जाएगा उनका अपडेट भी उनके द्वारा दो घंटे पर समिति के पोर्टल पर किया जाएगा। इसके अतिरिक्त अपना सूचना पत्र पर भी स्पॉट नामांकन के पूर्व की स्थिति, स्पॉट नामांकन की अभ्यर्थियों की संख्या तथा जो रिक्त स्थान है उसको दो घंटे के घंटे के प्रकाशित किए जाएंगे ताकि रिक्त की संबंध में पारदर्शी बनी रहे। कहने का मतलब है कि सरकारी कॉलेज हो या गैर सरकारी कॉलेज हो, 24 तारीख से लेकर आपके 30 तारीख तक जो है एडमिशन होंगे। और यहाँ पर साफ तौर पर कह दिया गया है कि first come first serve basis, मतलब कि पहले जाओ पहले पाओ। मान लें कि किसी भी सरकारी कॉलेज में अगर सीट खाली है, जो बच्चे पहले जाएंगे उन्हीं का वहाँ पर हो जाएगा, लेकिन उसके लिए आपको intimation letter, spot intimation letter होने चाहिए। समझ गए? आपको फॉर्म डालने होंगे वो जो कि बताए जाएंगे आपको। तेईस तारीख से आपके स्टार्ट हो रहे हैं तो तेईस तारीख को बताया जाएगा, चौबीस से आपके स्टार्ट हो जाएंगे एडमिशन। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि स्पॉट एडमिशन की प्रक्रिया पश्चात संबंधित संस्थानों के प्राचार्य समिति पोर्टल पर 31 तक अवश्य नहीं नामांकित, अवश्य ही नामांकित अभ्यर्थियों की सूची अपडेट करना सुनिश्चित करेंगे। कहने का मतलब है कि 30 तक एडमिशन चलेगा और 31 तारीख को आपके उस कॉलेज के प्रिंसिपल जितने भी कॉलेज के वो सभी अपडेट कर देंगे कि हाँ मेरे कॉलेज में इतना लोगों का एडमिशन हो गया, समझ गए। अब यहाँ पर देख सकते हैं चार नंबर, ऐसे अभ्यर्थियों जिनका प्रथम चयन, द्वितीय चयन और तृतीय अथवा चयन होने के बावजूद नामांकन नहीं लिया है, पर उनके अभ्यर्थियों को विज्ञापन के माध्यम से सूचित किया जाता है कि चयन होने के बाद, चयन होने के बाद भी नामांकन लेने का कारण उनका अभ्यर्थी रद्द रद्द कर दिया गया है, समझ गए। इस अवश्य है कि सूचना पूर्व की विज्ञप्ति में दी गई थी, अतएव ऐसे अभ्यर्थियों पुनः किसी संस्थान में नामांकन लेना चाहते हैं तो उपयुक्त के अनुसार पुनः समिति पोर्टल पर अपना बारकोड डाउन डालकर स्पॉट नामांकन हेतु C F M application intimation download कर सकते हैं। कहने का मतलब है कि जिनका मतलब कि फर्स्ट लिस्ट याद रखिएगा और सेकंड लिस्ट और जिनका थर्ड लिस्ट में नाम आया था, मतलब जिनका जो है नाम आया था लेकिन वो एडमिशन नहीं ले पाए, तो उनको भी जो है मौका मिल रहा है कि वो अपना बार कोड जो है स्कैन करके स्पॉट इंटीमेशन लेटर डाउनलोड कर सकते हैं, समझ गए। ये बातें आप समझिएगा। नेक्स्ट है आपका, सभी संस्थानों के प्राचार्य इस विज्ञप्ति के माध्यम से निर्देशित किया जाता है कि वे अपने यहाँ नामांकन का विवरण 21/12/2022 तक समिति के पोर्टल पर अवगत कर दें। मतलब 21 तारीख तक जो है सभी प्रिंसिपल जो है जितने भी नामांकन हुए हैं सभी चीज़ों का जो है ब्यौरा वो दे सके। तो सबसे महत्वपूर्ण आप सभी लोगों के लिए कि स्पॉट का डेट आ चुका है और स्पॉट के डेट में सबसे महत्वपूर्ण यह है कि नामांकन जो है आपका नामांकन हेतु दिनांक तेईस से लेकर तीस तक जो है स्पॉट नामांकन प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। इसके लिए आपको जो है सी ए फॉर्म लेना होगा, स्पॉट इंटीमेशन सी ए फॉर्म, तो वो आपको पता चल जाएगा। बस 22 तारीख का इंतजार करिए, 22 तारीख को जैसे ही आपका खाली सीटों का विवरण आ जाएगा फिर आप लोग लॉगिन करके चेक कर लीजिएगा, तेईस तारीख से आपका होने लगेगा। तो सबसे महत्वपूर्ण जानकारी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। थैंक यू सो मच. जय हिंद, जय भारत।